आज हम टेक्स्ट के माध्यम से नातेदारी व्यवस्था के बारे में अध्ययन करेंगे, पढ़ेंगे। नातेदारी व्यवस्था भारत के संदर्भ में या फिर जो सामाजिक मानव शास्त्र व समाजशास्त्र के अंतर्गत नातेदारी व्यवस्था पर जो भी अध्ययन कार्य हुआ है उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि नातेदारी व्यवस्था क्या होती है। प्राचीन काल से ही मनुष्य जो है वो किसी न किसी समूह या संगठन में रहा है। आदि मानव, जब मनुष्य आदि मानव था तब उसके पास कोई ना अपनी समाज था ना संस्कृति थी। वो अपना कैसे न तैसे जीवन यापन करता था और उस समय की मूलभूत आवश्यकता जो थी अपने जीवन का संचालन, अपने जीवन की सुरक्षा था। तो धीरे धीरे जब मनुष्य के अंदर सामूहिक सुरक्षा की भावना शुरू हुई कि मुझे समूह में रहने से सुरक्षा मिलेगी और विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं के लिए वो समूह की ज़रूरतों को समझने लगा, तब उसने समूह में रहने, संघ व संगठन बनाए रखने के बारे में सोचा, जिनमें से प्रारंभिक जो आधार है उसका समूह का, वो उसे हम परिवार के रूप में ले सकते हैं। परिवार क्या होता है इसके बारे में आपको पहले भी बताया गया है कि पति पत्नी व उनके बच्चों से, अविवाहित बच्चों से मिलकर बना एक संगठन परिवार होता है और इसे जिसे समाज द्वारा वैध स्वीकृति प्राप्त हो। सबसे बड़ी बात ये होती है जो, क्योंकि जो परि, जो समूह पर सामाजिक मान्यता प्राप्त नहीं होगा उस समूह को हम अवैध के तौर पर जानते हैं या संतानोत्पत्ति जो होती है उसे अवैध के रूप में संज्ञा दी जाती है। तो परिवार के लिए सामूहिक सामाजिक स्वीकृति से जो भी संबंध बनते हैं जिन्हें सामाजिक स्वीकृति प्राप्त होती है उसे ही हम पारिवारिक व्यवस्था या सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत सम्मिलित करते हैं। एक प्रत्येक समाज के अंतर्गत, चाहे वो पश्चिमी समाज हो पूर्वी समाज, अपने जीवन में एक जीवन के किसी एक समय के अंतर्गत विभिन्न प्रकार की भूमिकाओं का निर्वाह करता है। भूमिका विविध प्रदत्त परिस्थिति से संबंधित भी हो सकती है और अर्जित परिस्थिति से भी संबंधित हो सकती है। कैसे कि जैसे एक पुरुष है, वो एक समय में एक पिता, एक पति, एक पुत्र और एक भाई की भूमिका का निर्वाह करता है। एक समय विशेष के अंतर्गत हम देख रहे हैं इस चीज़ को। तो वह एक पिता, एक पति जिस पारिवारिक समूह में रहेगा वह परिवार उसके लिए उसका जो फैमिली ऑफ प्रोक्रिएशन या जनन परिवार होगा, जनन परिवार जिसका निर्माण वह स्वयं करता है। यानी पिता होगा अपनी संतान का और पति होगा पत्नी का। पति कब होगा? जब विवाह संबंध द्वारा वो बंध जाएगा। लेकिन एक पुत्र और एक भाई की भूमिका का निर्वाह जिस परिवार के अंतर्गत वह करेगा वह उसका जनक परिवार होगा जिसमें उसका जन्म हुआ है। तो यहाँ पर हम यह देख सकते हैं कि एक व्यक्ति एक ही समय में दो परिवारों से संबंधित संबंध स्थापित करता है, जनक परिवार और जनन परिवार, दोनों से उसका नाता होता है। एक परिवार जिसमें वह स्वयं जन्म लेता है और पालन, पालन पोषण होता है उसका, और दूसरा परिवार जनन परिवार, फैमिली ऑफ प्रोक्रिएशन, जिसके अंतर्गत जिसका निर्माण वह स्वयं करता है, जिसमें उसकी संतानें और वो पिता की भूमिका निभाता है। तो इस प्रकार से इसी प्रकार महिला की स्थिति होती है, जिस एकांकीय नाभिकीय परिवार में वह पुत्री और बहन है उसी परिवार के अंतर्गत वह माँ माँ और पत्नी की भूमिका का निर्वाह नहीं कर सकती है। तो इस प्रकार एक पुरुष और एक महिला एक समय में दो भिन्न परिवारों से संबंध रखते हैं, एक तो जनक परिवार और एक जनन परिवार। दोनों ही संबंधियों के साथ जब जो नाते रिश्तेदार जो सम्मिलित होते हैं, दोनों ही परिवार से संबंधित जितने भी संबंधी होते हैं, उन सबको हम सम्मिलित रूप से नातेदारी व्यवस्था के अंतर्गत शामिल करते हैं और नातेदारी को, इन नातेदारों को हम विविध नामों से जान सकते हैं, संगोत्र, स्वजन, बंधुत्व इत्यादि। इसी प्रकार रक्त एवं विवाह संबंधों पर आधारित ऐसे संबंधी जिन्हें सामाजिक स्वीकृति प्राप्त हो और जो वंशावली के आधार पर हमारे संबंधी हों, नातेदार कहलाते हैं। यानी नातेदारी व्यवस्था के अंतर्गत रक्त संबंधी भी सम्मिलित होते हैं और विवाह संबंधी भी सम्मिलित होते हैं। इस प्रकार प्रत्येक स्त्री पुरुष अपने जीवन के किसी एक समय में विविध प्रकार की भूमिकाओं को निर्वाह करता है, परंतु एक व्यक्ति निकट अभिगमन निषेध के कारण जिस एकांकी परिवार में पुत्र व भाई होता है, उसी परिवार में पिता की और पति की भूमिका को नहीं निर्वाह कर सकता, क्योंकि हमारी समाज व्यवस्था जो भारतीय समाज है उसके अंतर्गत क्या है स्थिति कि एक व्यक्ति निकट अभिगमन निषेध, यानी कुछ ऐसे निषेध होते हैं विवाह संबंधी कि इस पारिवारिक समूह में उसे विवाह नहीं करना, इस इस क्षेत्र में उसे विवाह नहीं करना, उससे बाहर की लड़की से उसे विवाह करना या संबंध अपने जोड़ने हैं, रिश्तेदारी के विवाह संबंध, तो इस प्रकार के कुछ निषेध होते हैं। उन निषेधों के आधार पर उसके वैवाहिक संबंध बनते हैं और उसी के आधार पर नातेदारी व्यवस्था का निर्माण होता है। नातेदारी की विभिन्न विद्वानों ने परिभाषित भी किया है, जैसे थियोडोरसन व थियोडोरसन की एक परिभाषा है सामान्य सी, वह सामाजिक संबंध जो पारिवारिक संबद्धता पर आधारित होती है। वह सामाजिक संबंध जो पारिवारिक संबद्धता पर आधारित हो, नातेदार कहलाते हैं। इसी प्रकार रॉबिन फॉक्स, इनकी बुक का नाम है किनशिप एंड मैरिज। नातेदारी केवल स्वजन अर्थात वास्तविक ख्यात अथवा कल्पित संरक्त वाले व्यक्तियों के मध्य संबंध होता है। वास्तविक ख्यात या कल्पित संरक्त वाले व्यक्तियों के मध्य संबंध होता है नातेदारी। इसी प्रकार डब्ल्यू एच आर रिवर्स एक समाजशास्त्री थे, इन्होंने भी लिखा है कि संगोत्रता की मेरी परिभाषा उस संबंध से है जिसे जो वंशावली के माध्यम से निर्धारित एवं वर्णित किए जाते हैं। वंशावली आप जानते हैं क्या होता है? वंशावली जो है प्रारंभिक भाट और चारण जो होते थे, विशेष जाति समूह है ये, इनका कार्य होता था राजा महाराजाओं के समय में राजाओं की वंशावलियों को तैयार करना, यानी कि उनकी जितनी भी पीढ़ियाँ हैं उनका प्रारंभिक स्वरूप क्या था, आज वो किस स्थिति में और कौन सी पीढ़ी चल रही है और उनके आने वाली संतानों का एक लिखित लेखा जोखा होता था उनके पास में। और वो अपने प्रारंभिक जो इतिहास है परिवार विशेष का, राजा विशेष का, तो उसकी ऐतिहासिक स्थिति के बारे में बताते थे। तो ये जो वो वंशावली तैयार करते थे, वंशावली एक वंशों की अवली समझ लो, संगठन या समूह होता है, श्रेणी होता है।
जिसमें विभिन्न वंशों के बारे में बताया जाता है। और प्रत्येक समाज, प्रत्येक जाति समूह, प्रत्येक परिवार की अपनी एक वंशावली होती है, जो विशिष्ट व्यक्ति समूह उनके क्षेत्र बटे हुए होते हैं इन भाट और चारणों के, कि ये जो जाति विशेष के व्यक्ति थे, इन ये अपने क्षेत्र विशेष के अंतर्गत रहने वाले सभी व्यक्तियों की वंशावली तैयार करते थे। और उसके आधार पर ये बताते थे कि कौन सा पारिवारिक समूह को कितने साल हो चुके हैं और कितने व्यक्ति और कितने समूह इसमें जुड़े हैं और कितने मतलब जा चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं। तो इस प्रकार ये वंशावली के अंतर्गत जितने भी संगठन, समूह, पारिवारिक व्यवस्था आती है तो वो नातेदार कहलाते हैं। नातेदार एक पीढ़ी, दो पीढ़ी, सॉरी, दो, दूसरी पीढ़ी से लेकर दूरस्थ संबंधी जितने भी होते हैं वो सब नातेदारी की श्रेणी में आते हैं। इसी प्रकार और यहाँ थियोडोरसन की बुक जो है, a modern dictionary of sociology इसका नाम है, मॉडर्न डिक्शनरी ऑफ़ सोशोलॉजी। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं, स्पष्ट है कि नातेदारी समूह वह समूह है जो रक्त या विवाह संबंधों से बंधा हो, साधारण भाषा के तौर पर। यानी नातेदारी समूह रक्त संबंधी और विवाह संबंधी सम्मिलित रूप से नातेदारी समूह बनाते हैं और ये रक्त संबंधी और विवाह संबंधी एक व्यक्ति से संबंधित होते हैं और एक व्यक्ति के रक्त विवाह संबंधी मिलकर सम्मिलित रूप से जो नातेदारी समूह बनाते हैं उसे ही नातेदारी व्यवस्था के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। नातेदारी की श्रेणियाँ या kinship कैटेगरीज। समाजशास्त्री या मानवशास्त्री कुछ भी कह सकते हैं। जीपी मर्डॉक इन्होंने अपनी पुस्तक सोशल स्ट्रक्चर के अंतर्गत 250 परिवारों का अध्ययन करके बताया था कि नातेदारी की चार श्रेणियाँ हैं। कौन कौन सी? इन नातेदारी की श्रेणियों को इन्होंने जो चार भागों में डिवाइड किया था वो संबंधों के आधार पर डिवाइड किया था, जिसमें प्राथमिक नातेदार, द्वितीयक नातेदार, तृतीयक नातेदार और दूरस्थ नातेदार सम्मिलित होते हैं। प्राथमिक नातेदार में इन्होंने आठ प्रकार के संबंध बताए थे, जिसमें एक रक्त संबंध, बाकी सॉरी एक विवाह संबंध और सात रक्त संबंधी सम्मिलित थे। द्वितीयक नातेदार में तैंतीस प्रकार के संबंध बताए थे, जिनमें रक्त विवाह दोनों सम्मिलित हैं। और तृतीयक नातेदार में इन्होंने एक सौ इक्यावन प्रकार के संबंध बताए थे और इसके अलावा जितने भी नातेदार हैं वह दूरस्थ नातेदार की श्रेणी में सम्मिलित होते हैं। यहाँ प्राथमिक नातेदार के अंतर्गत हम समझने के तौर पर ये देख सकते हैं कि कैसे एक पति व पत्नी का जो सम जोड़ा होता है वो विवाह नातेदार, विवाह संबंधी होता है। फिर उसके पुत्र व पुत्री होते हैं तो उन पुत्र और पुत्रियों में उनका परस्पर संबंध रक्त संबंधों पर आधारित होता है। आपसी संबंध, पुत्र और पुत्री के मध्य भाई बहन का संबंध, पिता पुत्री का मध्य संबंध।
माँ पुत्र का संबंध, पिता पुत्री का संबंध, माँ पुत्री का संबंध, इस प्रकार से एक विवाह संबंध और बाकी सारे रक्त संबंध होते हैं। द्वितीयक नातेदार में दादा दादी विवाह संबंधी, उनका पुत्र, जैसे दो पुत्र और एक पुत्री हैं, एक पुत्र का अगर विवाह हो जाता है मान लीजिए, तो पुत्र और पुत्रवधू जो है उसकी वो द्वितीय पीढ़ी सम्मिलित हो गई और पुत्र और पुत्रवधू के जो बच्चे होंगे वो पोते और पोती के रूप में उनका संबंध होगा दादा दादी से। इस प्रकार के ये कुल तैंतीस संबंधी होते हैं। और हमारे प्राथमिक नातेदारों के द्वितीयक नातेदार जैसे पितामह यानी दादाजी के पिताजी या साले का लड़का, इस प्रकार के संबंधी जो होते हैं वो तृतीयक नातेदार की श्रेणी में आते हैं और ये एक सौ इक्यावन प्रकार के हैं करीबन। तो इस प्रकार जीपी मर्डॉक ने अपने अध्ययन के आधार पर यह बताया था कि नातेदारी की कितनी श्रेणियों बनाई जा सकती हैं और या फिर कितनी श्रेणियों में इन्हें विभाजित किया जा सकता है।